दोस्तों, आप सभी ने सिंघाड़ा कभी ना कभी अवश्य खाया होगा, जिसके ऊपर हरे रंग का छिलका होता है, त्रिकोण आकार का होता है और छीलने पर अंदर से सफ़ेद रंग का गूदा निकलता है। खाने में काफ़ी स्वादिष्ट होता है और इसे सुखाकर इसके आटे का प्रयोग व्रत के दौरान किया जाता है। पर आज मैं आपको इस सिंगाड़े के आटे का एक ऐसा प्रयोग बताने वाला हूँ जो आपके बल, शक्ति और आपकी सप्त धातुओं में मनचाही वृद्धि करने में आपकी सहायता करेगा, आपके वीर की गुणवत्ता को सुधारने का यह कार्य करेगा, उसकी मात्रा को यह बढ़ाएगा, साथ ही साथ जोड़ों का दर्द, वज़न का ना बढ़ना, बहुत अधिक कमज़ोरी, साथ ही साथ मधुमेह के चलते उत्पन्न कमज़ोरी, डायबिटिक पेशेंट में जो कमज़ोरी आती है उसके लिए और महिलाओं में उनके स्तनों का आकार बढ़ाने में भी इसका प्रयोग बहुत अधिक लाभदायक रहता है। करना क्या है उसके बारे में बताने से पहले सिंगाड़े के बारे में थोड़ा सा मैं आपको बता देना चाहूँगा। दरअसल सिंगाड़े की तासीर ठंडी होती है, इसका प्रयोग पित्त और वात दोष को शांत करने वाला होता है। वहीं आधुनिक वैज्ञानिकों के अनुसार सिंगाड़े में vitamin C, vitamin B six, calcium, magnesium, potassium भरपूर मात्रा में पाया जाता है। साथ ही साथ सिंगाड़े के प्रयोग से बालों को भी मजबूती प्राप्त होती है। चलिए अब आते हैं नुस्खे के ऊपर। नुस्खा बड़ा ही आसान है, इसके लिए आपको आवश्यकता होगी लगभग 20 से 30 ग्राम सिंगाड़े के आटे की और 200 से 300 ml के करीब दूध आपको लेना है। आटे को दूध में डालकर खूब अच्छे से उबाले। जब दूध उबलकर ठंडा हो जाए तब अपनी इच्छा के अनुरूप धागे वाली मिश्री आप इसके अंदर मिला सकते हैं। हालांकि बिना मिश्री के प्रयोग करने पर भी लगभग समान लाभ ही प्राप्त होता हुआ दिखाई देगा। और फिर सुबह नाश्ते के समय इस सिंगाड़े वाले आटे के दूध का प्रयोग करें। पहले बताए गए समस्त लाभ तो प्राप्त होते हुए दिखाई देंगे और अगर इस नुस्खे के प्रभाव को आप दोगुना करना चाहते हैं तो बराबर मात्रा में उड़द की दाल का चूर्ण भी आप इसके अंदर डाल सकते हैं। दोनों को साथ में दूध में उबालकर प्रयोग करने पर निश्चित तौर पर यह नुस्खा और अधिक लाभ देने वाला और अधिक प्रभावशाली हो जाएगा। परंतु ध्यान रखें, जिनका पाचन तंत्र थोड़ा सा कमजोर है वो उड़द की दाल का प्रयोग करने से थोड़ा सा परहेज करें, ज्यादा बेहतर रहेगा। केवल सिंगाड़े के आटे का प्रयोग ही अधिक बेहतर रहेगा कमजोर पाचन तंत्र वाले रोगियों के लिए। आशा करता हूं आपको जानकारी पसंद आई होगी। मिलते हैं अगले वीडियो में।